तो नमस्कार बच्चों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वार्षिक परीक्षा 2022 विषय हिंदी कक्षा नौ। तो कक्षा नौ के सभी छात्रों को इस वीडियो को ध्यान से देखना है, क्योंकि मैं आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूँ जो कि 2022 में आपके पेपर आने वाले हैं। आपको पता होगा आपके मार्च में पेपर हैं। तो बच्चों, इस वीडियो को आप ध्यान से देखो और इसको ध्यान से समझो। और हाँ, इस वीडियो को अपने और दोस्तों को शेयर कर दो ताकि वो भी अपनी विषय में, अपनी क्लास में, अपनी कक्षा में पास हो सकें। तो आपसे एक विनती है कि इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दो, जो कि स्कूल का ग्रुप है उसमें, ताकि और बच्चे देख सकें। तो अब चलिए चलते हैं अपन प्रश्न उत्तर की ओर। तो बच्चों, जो हमारा फर्स्ट प्रश्न है वो है, छोटी बच्ची को बैलों के प्रति प्रेम क्यों उमड़ आया? तो इसका उत्तर मैंने नीचे दिया है, आप इसको ध्यान से पढ़ो, आप चाहो तो इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके बाद जो हमारा दूसरा प्रश्न आने वाला है वो मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, आप बच्चों, आप अच्छे से इस वीडियो को ध्यान से अच्छे से देखो इसको। तो ये देखिए, कांजी हाउस में केंद्र पशुओं की हाजिरी क्यों ली होगी, क्यों ली जाती होगी? तो इसका जो उत्तर है वो चार पॉइंट में नीचे आपको देखने को मिला है, तो इसको कर लेना। इसके बाद हीरा और मोती ने शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाई, लेकिन उसके लिए प्र-, प्रताड़ना भी सही। हीरा मोती की इस प्रक्रिया पर तर्क सहित अपने विचार स्पष्ट कीजिए, प्रकट कीजिए, कुछ भी मान लीजिए। तो इस प्रकार से आपको मैंने प्रश्न दिए हैं और तो और इनके उत्तर भी मैंने दिए हैं। आप चाहो तो कॉपी लेकर कॉपी में लिख सकते हो और आप चाहो तो इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। मेरे हिसाब से आप इनके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उससे आपको फ़ायदा होगा। आप चाहो तो वीडियो को रोक रोक के अपनी कॉपी में लिख सकते हैं, क्योंकि बच्चों ये इतने महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि हर बिल्कुल 2022 की परीक्षा में आने वाले हैं। दोस्तों, अब मैं आपसे ये नहीं कहूँगा कि 100% मेरा का ये मेरा यही का यही पेपर आएगा। बच्चों, आप एक बात बताओ मुझे, मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, ठीक है, आपको मैं बताऊँगा। देखो, जो मैंने आपको प्रश्न स्क्रीन पर जो चल रहे हैं वो आप देख रहे हो, ये पेपर 100% में से 60% इसमें से आने की संभावना है। मैं आपको वो पेपर लेके आता हूँ जो बिल्कुल आने की संभावना हो, जिसमें लगे कि हमको कि ये पेपर 2022 में आएगा, तो वो पेपर मैं आपके लिए लेकर आता हूँ। तो अब देखिए, आपके अनुसार वाला ये कर लेना। इसके बाद यहाँ पर ये आपका चौथा वाला आपको करना है, ठीक है। आपको और कहीं का नहीं करना है, इसमें ना आपको पांचवा करना है क्योंकि उसका उत्तर मैंने नहीं दिया है, आपको बस चौथा वाला आपको करना है। इसमें प्रश्न चार दिख रहा है ना पाठ में, एक जगह पर ये, एक जगह पर ये लेखक सोचता था कि फोटो खिंचाने के कि अगर ये, तो इस वाले को याद करना है आपको, ठीक है, इसको आपको याद करना है। अब मैं आपको पूरा पढ़ के नहीं बताऊंगा, अगर मैंने पूरा पढ़ा तो हमारा वीडियो घंटा दो घंटा का हो जाएगा, आपका समय वेस्ट होगा। और दोस्तों आपसे एक रिस्पेक्ट है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे एक रिस्पेक्ट है, हमास-, हमारी एक विनती है कि हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन को ऑल कर लो, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक जाएगा और आप मेरा वीडियो आने वाला देख सकते हो। और हाँ, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में जो कि पढ़ाई हैं उनमें आपको शेयर कर देना है इस वीडियो को। तो इसमें देखिए प्रेमचंद्र के व्यक्तित्व को उ-, उभारने, तो आपको ये वाला प्रश्न तो पक्के में याद करना है। इसकी आपको विशो-, विशेषताओं का उपयोग करना है और एक सूची बनाना है, तो आप इनके बना लीजिए। इतने में यहाँ पर ये और आ जाएगा। अब बच्चों मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि जो मैं आपको स्क्रीन पे ये प्रश्न देखने को मिल रहे हैं, कुछ प्रश्न इसमें धुंधले भी हो सकते हैं, तो इसमें आप अच्छे गौर से देखें और अच्छे इसे याद करें, ठीक है, क्योंकि मैंने बड़े साइज में आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ, तो इस कारण इसमें कुछ धुंधले प्रश्न भी आपको देखने को मिल सकते हैं, धुंधले आपको उत्तर देखने को मिलते हैं, तो इसके लिए मैं आपसे सॉरी मांगना चाहूँगा। और इसमें जो उपसर्ग हैं इनको आपको भी याद कर लेना है। उपसर्ग अगर आपको बनाना नहीं आता है, उपसर्ग शब्द आपको बनाना नहीं आता है तो मुझे कमेंट करें, मैं इसके ऊपर भी आपको एक वीडियो बना के बताऊंगा। तो यहाँ पर ये उपसर्ग आपको छांट कर लिखना है, ठीक है। यहाँ पर सामासिक पद, पद आपको छांट कर लिखना है इसके। और इसके बाद ये हमारे प्रश्न आ जाते हैं। दोस्तों ये हमारे प्रश्न होने वाले हैं तीन नंबर के और चार नंबर के। ये प्रश्न उत्तर मैं आपको बता रहा हूँ, इनको ध्यान से देखना है आपको और ध्यान से समझना है। और यही का यही पेपर आप अपनी जब वार्षिक पेपर में जाओगे तो आपको लिख कर आना है, आप लोग पास हो जाओगे, आपको कोई भी नहीं रोक सकता है हिंदी विषय में पास होने में कक्षा नौ। तो आप लोग अच्छे से पढ़िए और आगे बढ़िए।
और बच्चों, मैं आपसे एक बात और कहना चाहूँगा, जो हमारा जी के सर यूट्यूब चैनल है, अभी इसका नाम जी के सर है। अब बच्चों, ये हमारा चैनल सर्च में नहीं आ रहा है। जब हम यूट्यूब पे कुछ सर्च करते हैं, कुछ वीडियो सर्च करते हैं और कुछ चैनल का नाम भी हम सर्च करते हैं, तो क्या होता है कि हमारा चैनल अभी सर्च में नहीं आ रहा है। अब ये क्यों नहीं आ रहा है बच्चों, इसका तो मुझे नहीं पता, लेकिन हम एक चीज़ करने वाले हैं। ये हमारा चैनल का नाम है जी के सर, उसको हम चेंज करके रखने वाले हैं गिरिराज यादव। तो दोस्तों, मेरा नाम गिरिराज यादव है और मैं आपको पढ़ाई से रिलेटेड वीडियो यूट्यूब पर लाता हूँ। तो अब मैं मेरे चैनल का नाम रखने वाला हूँ गिरिराज यादव। और अगर आपको और भी कुछ नाम अच्छा सा आपके माइंड में आ रहा है तो आप कमेंट में बता देना। मेरा नाम गिरिराज यादव है, आप कुछ इसी टाइप का नाम मुझे बता दीजिए, मैं उसी नाम को मेरे चैनल पे रख लूँगा। तो ये अच्छी बात है कि आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो और आप लोग कमेंट कर रहे हो, तो मुझे पता है आप लोग पक्का कमेंट करोगे, तो मुझे ध्यान से कमेंट करके बताना। और मेरी बात पे ध्यान मत दो, थोड़ा स्क्रीन पे ये प्रश्न चल रहे हैं इन पर भी आप ध्यान दो, क्योंकि मैं जो बोल रहा हूँ वो मैं अलग बोल रहा हूँ और जो हमारे प्रश्न चल रहे हैं ये आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं, तो आपको अधिकतर इस पे ही ध्यान देना है, ठीक है ना। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप कुछ अपनी कॉपी उठा के उसमें लिख लीजिए, ठीक है। आप कुछ इस प्रकार से कर लीजिए। अब हमारे जो प्रश्न है वो एक जो प्रश्न आपको पांचवा दिख रहा है ना, ये चांदी बड़ा ऐसा गोल खंभा, ये वाला आपको याद कर लेना है, क्योंकि बच्चों इसको आने की संभावना है 2022 में। ओके, तो इसके बाद ये चौथा वाला आ जाएगा, इसको आपको चौथे वाला ही याद करना है आपको, और ये पांचवा याद नहीं करना है, आपको चौथा वाला ही याद कर लेना है, क्योंकि पांचवे का मैंने अभी उत्तर नहीं दिया है और वो आएगा नहीं। इसके बाद आप आते हैं हमारी कुछ ये एक वाक्य में उत्तर आपके, तो ये एक वाक्य के उत्तर ये आपको इम्पोर्टेंट है, इनको आपको याद करना है, ठीक है बच्चों। ये एक वाक्य के 2022 में अगर आपने इनको याद कर लिया तो पूरा का पूरा आपके एक वाक्य में छः के छः नंबर आपको मिलेंगे। तो बच्चों, अब जो हमारी वीडियो थी वो हमारी यहीं पर एंड होने वाली है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों को शेयर कर दें। दोस्तों, हमारे इस चैनल पर इसी प्रकार के वीडियो आते हैं। तो अब मिलते हैं अपन अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।